प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नयनों की ज्योति, अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नयनों की ज्योति, अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नयनों की ज्योति, अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
12 सितंबर शनिवार। पहला पाठ कुरिन्थियों के नाम संत पौलुस का पत्र अध्याय 10 पद संख्या 14 से 22 तक। प्रिय भाइयों, आप मूर्ति पूजा से दूर रहें। मैं आप लोगों को समझदार समझकर यह कह रहा हूँ। आप स्वयं मेरी बातों पर विचार करें। क्या आशीष का वह प्याला जिस पर हम आशीष की प्रार्थना पढ़ते हैं हमें मसीह के रक्त के सहभागी नहीं बनाता? क्या वह रोटी जिसे हम तोड़ते हैं हमें मसीह के शरीर के सहभागी नहीं बनाती? रोटी तो एक ही है, इसलिए अनेक होने पर भी हम एक हैं, क्योंकि हम सब एक ही रोटी के सहभागी हैं। इस्राएलियों को देखिए, क्या बलि खाने वाले वेदी के सहभागी नहीं हैं? मैं यह नहीं कहता कि देवता को चढ़ाए हुए मांस की कोई विशेषता है अथवा यह कि देवमूर्ति का कुछ महत्व है, किंतु धर्म ग्रंथ के अनुसार गैर यहूदियों के बलिदान ईश्वर को नहीं बल्कि अपदूतों को चढ़ाए जाते हैं। मैं यह नहीं चाहता कि आप लोग अपदूतों के सहभागी बने। आप प्रभु का प्याला और अपदूतों का प्याला दोनों नहीं पी सकते। आप प्रभु की मेज और अपदूतों की मेज दोनों के सहभागी नहीं बन सकते। क्या हम प्रभु को चुनौती देना चाहते हैं? क्या हम उससे बलवान हैं? यह प्रभु की वाणी है। ईश्वर को धन्यवाद।
संत लूकस के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय 6 वाक्य तिरालीस से उनचास तक।
यीशु ने अपने शिष्यों से कहा, कोई भी अच्छा पेड़ बुरा फल नहीं देता और न कोई बुरा पेड़ अच्छा फल देता है। हर पेड़ अपने फल से पहचाना जाता है। लोग न तो कांटीली झाड़ियों से अंजीर तोड़ते हैं और न ऊंट कटारों से अंगूर। अच्छा मनुष्य अपने हृदय के अच्छे भंडार से अच्छी चीजें निकालता है और जो बुरा है वो अपने बुरे भंडार से बुरी चीजें निकालता है, क्योंकि जो हृदय में भरा है वही तो मुंह से बाहर आ जाता है। क्योंकि जो हृदय में भरा है वही तो मुंह से बाहर आता है। जब तुम मेरा कहना नहीं मानते तो हे प्रभु हे प्रभु कहकर मुझे क्यों पुकारते हो? जो मेरे पास आकर मेरी बातें सुनता और उन पर चलता है, जानते हो वह किसके सदृश है? वह उस मनुष्य के सदृश है जो घर बनाते समय गहरा खोदता है और उसकी नींव चट्टान पर डालता है। बाढ़ आती है और जल प्रवाह उन और बा, सॉरी बाढ़ आती है और जल प्रवाह उस मकान से टकराता है, किंतु वो उसे ढा नहीं पाता, क्योंकि वह घर बहुत मजबूत बना है। परंतु जो मेरी बातें सुनता है और उन पर नहीं चलता, वह उस मनुष्य के सदृश है जो बिना नींव डाले भूमि तल पर अपना घर बनाता है। जल प्रवाह की टक्कर लगा जल प्रवाह की टक्कर लगते ही वह घर ढह जाता है और उसका सर्वनाश हो जाता है। ये प्रभु का दिव्य सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। मेरे प्रिय भाई और बहनों, पवित्र वचन के द्वारा प्रभु हमें सन्मार्ग पर चलना सिखाते हैं। क्या करना है, क्या नहीं करना है, ये सिखाते हैं। कभी-कभी मैं सोचता हूं उन लोगों का क्या जो पवित्र वचन नहीं सुनते, नहीं पढ़ते हैं, उनको कैसे पता चलेगा कि मैं कैसे मार्ग पर चल रहा हूं, ये सन्मार्ग है या गलत मार्ग है। जब फंदों में पड़ जाते हैं, जब विभिन्न प्रकार की बाधाओं की शिकार बनते हैं, तो वे रोने लगते हैं। लेकिन हम विश्वासियों को चाहिए कि निरंतर प्रभु के वचनों को सुनते हुए सही मार्ग पर चलना सीखना। आज के पहले पाठ में संत पौलुस हमें मूर्ति पूजा के बारे में और उस पूजा में अर्पित भोजन को खाने के बारे में समझाते हैं। हमने इसके बारे में पहले भी मनन किया है, लेकिन आज स्पष्ट शब्दों में संत पौलुस हमें समझाते हैं, कहते हैं आप मूर्ति पूजा से दूर रहें।
और पौलुस कहते हैं कि आप प्रभु यीशु के दिव्य शरीर और रक्त को ग्रहण करते हैं, तो कैसे आप दूतों का भोजन खा सकते हैं? इन दोनों का मेल नहीं होता है। आप यीशु का पवित्र शरीर और रक्त ग्रहण करते हैं, दैविक जीवन प्राप्त करते हैं, वहां पर अब दूतों के भोजन के लिए कोई स्थान नहीं है। प्रभु और अबदूत एक साथ नहीं जा सकते। प्रभु और अन्य इस प्रकार के अंधविश्वास की चीजें एक साथ नहीं जा सकती। पिछले साल हमारे आश्रम में हमारे भक्त लोग, विश्वासी लोग, उनके जीवन में प्रभु के दिए हुए वरदानों के लिए कभी-कभी बाह्य रूप से धन्यवाद देते हैं। विशेष करके जिनको संतान नहीं होती है, संतान मिल जाती है तो उसके बाद आ, साज बाज के साथ आते हैं, मर्यालय जाते हैं, दर्शन भवन जाते हैं और उस बच्चे का मुंडन कराते हैं। एक बार इसी तरह एक बच्चे को लेकर आए थे, काफी आवाज के साथ साज बज रहे थे, ढोल बज रहे थे, काफी आवाज के साथ। तो मैं गया था, लेकिन मैंने देखा कि जिस बच्चे को प्रभु ने दिया था वरदान के रूप में, उस बच्चे के गले में मोटा सा तावीज टंगा हुआ था। तो मैंने उसकी मां से पूछा कि बेटे ऐसा क्यों करते हो? तू ये बताने के लिए आई है कि ये बच्चा प्रभु का वरदान है, लेकिन तूने उस बच्चे को शैतान के हाथ में दे दिया। अक्सर हमें ऐसे देखने को मिलता है, मुझे कहते हुए कोई संकोच नहीं है, कई विश्वासियों के जीवन में मैंने देखा है। एक तरफ प्रभु के अच्छे भक्त होने का अभिनय करते हैं, विश्वासी मसीह होने का अभिनय करते हैं, दूसरी तरफ भूत प्रेत और दुनिया भर के अंधविश्वास की चीजों के पीछे दौड़ते हैं। ऐसे बहुत सारे केसेस भी हमें मिले हैं। आप पढ़ेंगे लेवी ग्रंथ के अध्याय 19 में, उसके वाक्य 31 में प्रभु कहते हैं, तुम भूत प्रेत साधने वालों और ओझों के पास नहीं जाओगे। तुम भूत प्रेत साधने वालों और ओझों के पास नहीं जाओगे और उनसे प्रश्न नहीं करोगे, उससे तुम दूषित हो जाओगे। मैं प्रभु तुम्हारा ईश्वर हूं। लेवी ग्रंथ अध्याय 20 उसके वाक्य 6 में लिखा हुआ है, यदि कोई भूत प्रेत साधने वालों या ओझों के पास जाएगा तथा व्यभिचार करते हुए उनका अनुसरण करेगा तो मैं उस पर अप्रसन्न हो जाऊंगा और उसके समुदाय को समुदाय से बहिष्कार करूंगा। आप पढ़ेंगे एजेकियल नबी के ग्रंथ के अध्याय 13 में, एजेकियल नबी अध्याय 13 में प्रभु स्पष्ट शब्दों में समझाते हैं। एजेकियल अध्याय 13 उसके वाक्य 20 से प्रभु कहते हैं, प्रभु ईश्वर ये कहता है, देखो मैं तुम्हारे फीतों के विरुद्ध हूं जिनसे तुम आत्माओं को फंसाती हो, मैं तुम्हारी बाहों पर से उन्हें तोड़ दूंगा और तुम जिन आत्माओं को फंसाती हो उन्हें पक्षियों की तरह मुक्त कर दूंगा।
तो प्रभु स्पष्ट शब्दों में, और भी बहुत सारी शिक्षाएँ हैं, लेकिन मैंने दो तीन शब्द आपको सुनाया है। स्पष्ट शब्दों में हमें समझाते हैं कि प्रभु और अंधविश्वास एक साथ नहीं जाते। हमारे लिए प्रभु ही एकमात्र संरक्षण है, एकमात्र रक्षक है, एकमात्र सुरक्षा है। अन्य चीजों में हम सुरक्षा नहीं ढूंढ सकते हैं। आज के सुसमाचार में प्रभु यीशु ने हमें बहुत ही सुंदर संदेश दिया है। प्रभु कहते हैं, कोई भी अच्छा पेड़ बुरा फल नहीं देता और ना कोई बुरा पेड़ अच्छा फल देता है। हर पेड़ अपने फल से पहचाना जाता है। कोई अच्छा पेड़ बुरा फल नहीं देता है और बुरा पेड़ अच्छा फल नहीं देता है। पेड़ फल से पहचाना जाता है। मुझसे क्या निकलता है? मेरी भाषा, मेरी बोली, मेरी दृष्टि, मेरे कार्य, इससे पता चलता है कि मैं अंदर क्या हूं। जो गाना मैं गाता हूं, जो बातें मैं करता हूं, जो रंग मुझे पसंद है, जो व्यवहार मैं करता हूं, जो कार्य मैं करता हूं, उससे पता चलता है कि मेरे अंदर क्या है। कुछ लोगों के मुंह से विश्वासी होने पर भी उनके मुंह से ऐसी बातें निकलती हैं जो बहुत ही बुरे उदाहरण की है। इससे पता चलता है कि आपके अंदर क्या है। जो अंदर है वही बाहर आ जाता है, जो अंदर नहीं है वो बाहर नहीं आता है। इसीलिए हमारे व्यवहारों के द्वारा, हमारी बोली के द्वारा, हमारे चॉइस के द्वारा, चुनाव के द्वारा पता चलता है कि हम किस प्रकार के पेड़ हैं। हमारे आश्रम में बहुत सारे लोग आते हैं, विशेष करके कुछ लोग जो बहुत परेशान रहते हैं, जिनके अंदर बहुत बुराइयां हैं, बुरी आदतें हैं, आश्रम में आते हैं, एक दो महीने रह जाते हैं, वापस जाते हैं, उनका स्वभाव पूरी तरह से बदला हुआ दिखाई देता है। उनकी बोली बदल जाती है, उनकी संगति बदल जाती है, उनके व्यवहार बदल जाते हैं। तो लोग पूछते हैं हुआ क्या है? हुआ सिर्फ इतना है, पेड़ शुद्ध हो गया है, पेड़ शुद्ध हो गया है। जब हम शुद्ध हो जाएंगे, हमारे मुंह से वही निकलेगा जो हमारे अंदर होता है उसके अनुसार। यानी प्रभु यीशु हमें बता रहे हैं, तुम पता लगाओ कि तुम अच्छे हो या बुरे हो। कैसे पता लगाओगे? तुम्हारे व्यवहारों के द्वारा, तुम्हारी बोली के द्वारा, तुम्हारी भाषा के द्वारा, जो चीजें तू पसंद करता है, तुम्हारा चॉइस, उसके द्वारा पता चलेगा कि तुम क्या हो।
आगे प्रभु समझाते हैं दृष्टांत के द्वारा, जो व्यक्ति मेरे वचनों को सुनता है, उसका पालन करता है, उसको आत्मसात करता है, उसको अपने जीवन का हिस्सा बनाता है, वह उस बुद्धिमान व्यक्ति की तरह है जिसने अपना मकान चट्टान पर रखा, नींव खोदा, गहरा खोदा और चट्टान पर उसकी नींव रखा। आंधी आई, वर्षा आई, उस मकान से टकराई, लेकिन वो मकान नहीं गिरा क्योंकि उसकी नींव चट्टान पर थी। लेकिन जो व्यक्ति मेरे वचनों को सुनता है, उसका पालन नहीं करता है, वो उस मूर्ख की तरह है जिसने म-, अपना मकान गहरी नींव पर नहीं रखा, ऊपर ऊपर रखा। वर्षा आई, आंधी आई, गिर गया। प्रभु के वचन को सुनना और उसको पालन करना हमारे जीवन के लिए एक ठोस नींव की तरह है। जो व्यक्ति प्रभु के वचनों को सुनता है, उसका पालन करता है, उसका जीवन ठोस होता है, मजबूत होता है, टिकाऊ होता है। लेकिन जो लोग इस संसार के अनुसार चलते हैं और जल्दी जल्दी में अपनी जिंदगी बनाना चाहते हैं, जल्दी जल्दी में धनी बनना चाहते हैं, जल्दी जल्दी में नाम कमाना चाहते हैं, उनका जीवन टिकाऊ नहीं है क्योंकि उसकी नींव गहरी नहीं है, वो गिर जाता है। प्रभु यीशु इन वचनों के द्वारा हमें बताते हैं, सबसे पहले हमारे व्यवहारों के द्वारा हम ढूंढे पाएं कि हम क्या हैं। हमें अपने पेड़ को सही करने की आवश्यकता है। उसके लिए हमें प्रभु के पास जाना होगा, प्रभु के वचनों को सुनना होगा। आगे प्रभु कहते हैं कि तुम अपने जीवन की नींव पक्की कर दो, प्रभु के वचनों को सुनो, उसका पालन करो, प्रभु के आदेशों के अनुसार जीवन जियो। आज के दिन हम प्रभु से इसके लिए प्रार्थना करें। आंखें बंद कीजिए, प्रार्थना करें। प्रभु यीशु, इन दोनों वचनों के द्वारा तूने हमें टटोला है, हमारे सामने चुनौती रखी है कि हम अपने जीवन को बदलें, हमारी प्राथमिकताएं बदल दें। हम जल्दी जल्दी कुछ बनना चाहते हैं, हम तेरे ऊपर निर्भर रहकर बनना नहीं चाहते हैं, हम तेरे वचनों के अनुसार जीना नहीं चाहते हैं। हमें अक्सर संसार उठा ले जाता है, संसार के बहकावे में हम लोग भी आ जाते हैं, हम बह जाते हैं, गिर जाते हैं। हम पर दया कीजिए, हमें अपने जीवन की नींव को ठोस बनाने के लिए कृपा दीजिए, तेरे वचनों को सुनने की कृपा दीजिए, उसका पालन करने की कृपा दीजिए। प्रभु यीशु, तेरे वचनों को सुनने वाले एक एक भाई बहन को इस समय आशीर्वाद दीजिए। आज का दिन उनके लिए आशीर्वाद का दिन हो, अनुग्रह का दिन हो। वे जहां कहीं भी जाएं तेरी सुरक्षा और तेरे संरक्षण का अनुभव कर सकें। आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नयनों की ज्योति, अंधेरा मिटाती। वाणी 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 वाणी।
पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।